Hello everyone, welcome back in Library Educator channel. Guys, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे रेगुलर अपडेटेड नोटिफिकेशंस लगातार मिलते रहें। एंड सेशन पसंद आए तो सेशन को लाइक कीजिए। So let's start our session. आज हम पढ़ेंगे articles के रूल्स। इससे पहले गाइस हम आर्टिकल होते क्या है एंड आर्टिकल का यूज़ कहाँ पर किया जाता है, हम इसका डिस्कशन कर चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे ए एंड एन का को यूज़ करने के लिए रूल्स। सो गाइस हम जानते हैं कि ए एंड एन का यूज़ हम किस तरह से करते हैं। ए का यूज़ हम कांस्टेंट, हालांकि वॉल्व्स का यूज़ हम एन के लिए करते हैं। वॉल्व्स में हमारे कौन-कौन से वर्ड्स आते हैं, जैसे A, E, I, O and U, ये हमारे वॉल्व्स साउंड्स होते हैं। इसी तरह हिंदी में हम इसे आ, आ, ई, ई, उ, उ, इस तरह से ये हमारे हिंदी में वॉल्व साउंड्स होते हैं। इन केस अगर यहाँ पर किसी कोई भी वर्ड इन साउंड्स से शुरू होता है तो इन्हें, इनके लिए हम एन का यूज़ करते हैं एंड बाकी सभी के लिए हम ए का यूज़ करेंगे। ये हम प्रीवियस सेशन में गाइस क्लियर कर चुके हैं। अगर आपने वो सेशन नहीं देखा है तो आप देख लीजिए ताकि आपको इजीली ये सब रूल्स समझ में आ सके। सो, अब हम बात करते हैं अपने रूल्स की। सो, हमारा फर्स्ट रूल है कि ए एंड एन का यूज़ हम कुछ खास फ्रेजेस में भी करते हैं। फ्रेजेस में जैसे हमने सेंटेंस लिखा एक, ए टीम ऑफ, ये सेंटेंस इसी तरह सेम एज इट इज़ किसी भी सेंटेंस में यूज़ हो जाता है। इसी तरह गाइस हमारा फर्स्ट सेंटेंस भी है ए ग्रेट नंबर ऑफ, यानी ए हमारा रिप्रेजेंट कर रहा है किसी नंबर को, साथ ही क्वांटिटी को भी ए रिप्रेजेंट करता है। ओके, जैसे ए लॉट ऑफ, या फिर अगर हम क्वांटिटी की बात करें तो ए गुड मैनी ऑफ, इस तरह से हम ए या फिर एन का यूज़ नंबर या क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए करते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा Benny has an apple. So इस सेंटेंस में गाइस हमने बेनी का यूज़ किस लिए किया है? एप्पल को डिनोट करने के लिए किया है। और हम जानते हैं कि हमने यहाँ पर एन का यूज़ किस लिए किया, क्योंकि हमारा नेक्स्ट वर्ड जो कि जिससे हम प्रोनाउंसिएशन करते हैं वो हमारा एप्पल है, जो कि ए से शुरू हो रहा है, इसीलिए इस सेंटेंस में हमने एन का यूज़ किया है। और इसी के साथ ए और एन का यूज़ यहाँ पर वन यानी एक को डिनोट करने के लिए किया गया है। यहाँ पर हमें किसी भी पर्टिकुलर नंबर को यूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारा सेंटेंस पूरा सिंगुलर इनकाउंटेबल noun में चल रहा है। ओके, नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा there was a king of Magadh. अब यहाँ पे गाइस हम देख रहे हैं कि यहाँ पे हमने बोला गया है देयर वॉज ए किंग, यानी मगध का कोई राजा था। हमें यहाँ पे पर्टिकुलर नहीं बताया गया कि उस राजा का नाम क्या था या उसका कार्यकाल कितना था। हमें इस बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दी गई। हमें सिर्फ ये बताया गया है कि मगध का कोई राजा था। इसीलिए इससे हमें पता चलता है कि ए एंड एन का यूज़ हम एनी के अर्थ में भी यानी कोई के अर्थ में भी हम करते हैं। गाइज आप इन्हें नोट कर लीजिए ताकि आपको एग्ज़ाम टाइम पे इजीली रिवीजन करने में बहुत आसानी होगी। ओके, एंड ये सिर्फ नॉन टीचिंग के लिए ही इम्पॉर्टेंट नहीं है, इसे जैसे PRT का एग्ज़ाम अभी मार्च के लास्ट वीक से शुरू होने वाला है, ये उसके लिए भी सेशन उतना ही इम्पॉर्टेंट है, वो स्टूडेंट्स भी इस सेशन को कर सकते हैं। सो, आप उन फ्रेंड्स के साथ भी अपने इस सेशन को शेयर कीजिए ताकि उनका एग्ज़ाम में भी उन्हें हेल्प मिल सके। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये सेंटेंस है हमारा, mister Dhananjay earn twenty thousand rupees a month, यानी कि मिस्टर धनंजय प्रति माह दस हज़ार रुपये कमाते हैं। अब यहाँ पे गाइस प्रति माह हमें कहीं नहीं लिखा दिख रहा, लेकिन फिर भी वो सेंटेंस में है, इसीलिए हमें पता लग रहा है कि हम ईच या फिर एवरी के लिए भी ए एंड एन का यूज़ करते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हम इस शब्द को लिखें तभी हमें पता चलेगा। हमें कई चीज़ें ऐसी होती हैं जो बिना लिखे भी हमें अंडरस्टैंडिंग में होती हैं। ओके, इसी तरह गाइस नेक्स्ट रूल है हमारा, ही वांट ए हंटिंग, यानी वह शिकार पर गया। अब यहाँ पर ही वेंट ए हंटिंग लिखा है, यानी शिकार पर जाने के लिए लिखा है, लेकिन यहाँ पे पर का कोई भी यूज़ नहीं है, इसीलिए यहाँ हमें बताया गया है कि हमने ऑन का यूज़ जो कि पर के लिए होता है को भी हम ए या एन के लिए में यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर सिर्फ ए का यूज़ किया गया है, जो कि ए का यूज़ ये हमारा ऑन के लिए है, यानी पर के लिए है, वह शिकार पर गया। आई होप गाइज आपको ये सभी रूल्स क्लियर हो रहे होंगे।